Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, जैसा कि आप channel पर देख रहे होंगे, लूसेंट ऑब्जेक्टिव को सब्जेक्ट वाइज टाइप चैप्टर वाइज आपको कवर कराया जा रहा है। अभी तक आपने लूसेंट ऑब्जेक्टिव में एक लेक्चर कवर किया होगा और आज की इस वीडियो में दूसरा लेक्चर है जिसमें कि प्राचीन भारत का इतिहास जो है इसमें दूसरा चैप्टर कवर किया जाएगा, that is वैदिक संस्कृति। वैदिक संस्कृति का जो पीरियड रहा वह 1500 ईसा पूर्व से लेकर के 600 ईसा पूर्व तक माना जाता है। पहला प्रश्न है कि पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? तो पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का जो पीरियड रहा है वह 1500 ईसा पूर्व से लेकर के 1000 ईसा पूर्व तक रहा। उत्तर वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? ऑप्शन बी 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? ऑप्शन बी श्रेष्ठ या कुलीन। प्रारंभिक आर्यों के बारे में निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? वे संस्कृत बोलने वाले थे, बिल्कुल सही है। वे घुड़सवारी किया करते थे, बिल्कुल सही। वे कई झुंडों में भारत पहुंचे, यह भी सही है। वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे, यह कथन गलत है। क्योंकि जो अगर आप डिटेल में पढ़े होंगे तो आपको मालूम होगा कि जो आर्यों द्वारा विकसित जो सभ्यता रही वो नगरीय नहीं थी, ग्रामीण थी। अगला प्रश्न है, इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? यहाँ पर सही जवाब होगा आपका ऑप्शन डी तंबाकू। नेक्स्ट, उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता था? ऑप्शन बी श्रमण। वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? ऑप्शन सी शुल्ब सूत्र। किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? ऑप्शन ए ऋग्वेद। निम्नलिखित में से उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? ऑप्शन ए वेद, ब्राह्मण, उसके बाद आरण्यक, फिर उसके बाद उपनिषद आए। अगला प्रश्न है कि वेदों की संख्या कितनी है?
चार, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है कि कौन से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रयी या वेद त्रयी कहलाते हैं? तो जो आपके चार वेद होते हैं, सबसे पुराना वेद तो ऋग्वेद है, ऋग्वेद है, फिर यजुर्वेद है, फिर सामवेद, फिर अथर्ववेद। तो अथर्ववेद जो आपका आएगा उसको आप एलिमिनेट कर देना, जो आपका बचेगा ऋग और यजुर और साम, ये तीनों के तीनों जो वेद होते हैं इनको वेद त्रयी के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब होगा। भारत के राज्य चिन्ह में प्रयुक्त होने वाले शब्द सत्यमेव जयते किस शब्द उपनिषद से लिया गया है? आपका सही जवाब होगा यह मुंडक उपनिषद से लिया गया है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? ऑप्शन बी पशुपालन। भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ कहा जाता है? आपका सही जवाब है ऑप्शन डी सामवेद को। सामवेद, ठीक है, जो कि सबसे छोटा वेद है आकार की दृष्टि से देखेंगे तो। अगला है आपका प्रथम विधि निर्माता कौन है? प्रथम विधि निर्माता कौन है? ऑप्शन ए मनु, है ना, मनु, मनुस्मृति आप जानते हैं। तो मनु क्या, मनु क्या है कि जैसे कि बहुत पुराना जो धर्म सनातन धर्म जो हुआ है ना, सनातन धर्म के अनुसार अगर देखोगे तो मनु एक व्यक्ति थे जो कि संसार के पहले पुरुष थे, ये माना जाता है सनातन धर्म में, ठीक है। ये सब चीज़ें डिटेल में जब पढ़ाया जाएगा तो देखा जाएगा। यहाँ पर सुपर फास्ट रिवीजन देखते देख चलिए। कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ कौन है? Option B Shrimad Bhagavad Gita. Rigveda में संपत्ति का प्रमुख रूप कौन सा है? ऑप्शन ए गोधन। ऋग्वेद के लिए मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार कौन से मंडल में मिलता है? तो ऋग्वेद में जो ऋग्वेद का जो दसवां मंडल है, दसवें मंडल में शूद्र शब्द का उल्लेख जो है वो पहली बार मिला है। कौन से मंडल में? दसवें। और खासकर ये भी मिल पूछा जाता है सोम का, ठीक है, तो नौवें में मिलता है। आगे प्रश्नों में देखेंगे। तो याद रखना है शूद्र शब्द का उल्लेख ऋग्वेद के दसवें मंडल में पहली बार मिलता है। यहाँ पर शूद्र की बात की गई, मान लीजिए अगर चारों वर्ण पूछ लिए जाएं कि चारों वर्णों की आ, सबसे पहले कहाँ मिलता है, तो ऋग्वेद में उल्लेख किया गया है दसवें मंडल में। आगे बढ़ते हैं। पुराणों की संख्या कितनी है?
ऑप्शन ए अठारह। वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना करता था? तो वैदिक धर्म का जो मुख्य लक्षण रहा वह था प्रकृति की उपासना करना, ऑप्शन ए। किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? तो पुरंदर शब्द का जो प्रयोग किया गया है यह किसके लिए किया गया है? इंद्र के लिए, ऑप्शन ए। सुलभ सूत्र किस विषय में संबंधित पुस्तक है? अभी आप पढ़ के आ रहे हो, यहाँ पर आपका सही जवाब होगा ज्यामिति, ठीक है, ऑप्शन ए। ठीक है, तो ध्यान देखना है कि सुलभ सूत्र है ये प्राचीन ज्यामितीय का जो है वो भारतीय का क्या है, ज्यामितीय प्राचीन ग्रंथ है। असतो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्योर्मा अमृतम गमय, ओम शांति शांति शांति। यह कहाँ से लिया गया है यह आपको बताना है। यहाँ पर आपका सही जवाब होगा यह उपनिषद से लिया गया है। ठीक है, ऋग्वेद भी अगर ऑप्शन में आपको दिखेगा तो ऋग्वेद लगा देना, ऋग्वेद का ही पार्ट है असतो मा सद्गमय। आर्य भारत में आर्य आर्य भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम बसे थे, ऑप्शन सी पंजाब में। अगला प्रश्न है, सूची दे रखा है, वेद है और उनकी यज्ञकर्ता है, यहाँ पर आपको सही मिलान करना है। तो ऋग्वेद से जो संबंधित रहे वो होता या पुरोहित या होत्री, ठीक है, तो ए का वन हो जाएगा। यजुर्वेद से संबंधित जो रहे उनको आप यज्ञ करने वाले को कहोगे, क्या कहोगे भाई? यज्ञ की बात की जाती है यजुर्वेद में, तो यज्ञ करने वाले को क्या कहा जाता था? अध्वर्यु। ऑप्शन यहाँ पर यानी बी का टू हो जाएगा। और सामवेद को उद्गाता या उद्गात्री, अथर्ववेद पढ़ने वाले को ब्राह्मण, ब्रह्मा, ठीक है, ब्रह्मा, माफ कीजिएगा ब्रह्मा। तो ये ऑप्शन यहाँ पर आपका ए सही जवाब हो जाएगा। वेदों को अपौरुषीय क्यों कहा गया है? तो अपौरुषीय जो कहा गया है उसका कारण ये है क्योंकि वेदों की रचना देवताओं द्वारा की गई है। किसके द्वारा? देवताओं। ऑप्शन ए सही जवाब होगा। नेक्स्ट है, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन हैं? ऑप्शन सी उलूक कणद। नेक्स्ट है, मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन हैं? यहाँ पर सही जवाब है जैमिनी। तो जो महर्षि जैमिनी रहे वह जो है मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन की क्या रहे? प्रतिपादक रहे हैं।
वेदांत या उत्तर मीमांसा दर्शन की प्रतिपादक कौन है? तो उत्तर मीमांसा जो है इसके रहे हैं बादरायण, ऑप्शन बी। ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? अभी पिछले प्रीवियस में बताया गया कि शूद्र जो है दसवें मंडल से लिया गया था ऋग्वेद के, और यहाँ पर सोम जो है यह किस मंडल से संबंधित रहा? तो नौवें मंडल से लिया गया है। ऑप्शन यहाँ पर सी आपका सही जवाब होगा। थोड़ा यहाँ से अगर डिटेल में बताऊं दोस्तों तो सातवें मंडल में जो विशेषकर पूछा जाता है वह पूछा जाता है आपसे दशराज युद्ध की, है ना, कि दशराज युद्ध का जो है वर्णन आपको किस मंडल में मिलता है, तो यह सातवें मंडल की बात करता है। वहीं पर जो आठवां मंडल है विशेषकर जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, माफ़ कीजिए दसवें मंडल, आठवां बहुत कम पूछने जाएगा, मिलेगा नहीं आपको। दसवें मंडल जो कि आपको जिसमें कि चारों वर्णों के उल्लेख की बात की जाती है, ठीक है, जिसमें कि अभी पिछले प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस में देख के आओ शूद्र का वर्णन। तो याद रखना है सातवां मंडल दशराज युद्ध की, नौवां जो मंडल बात करता है सोम से, और दसवां मंडल जो है चार वर्णों की बात करता है। चलिए सुपर फास्ट रिवीजन। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध that is दास राज युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था? तो ये दास राज युद्ध जो अभी बात हो रही थी कि यह सातवें मंडल से संबंधित है ऋग्वेद की, तो यह किस नदी पर पूछा जा रहा है? आपका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब है, परुष्णी नदी पर। ये आप कह सकते हैं ये एक जो है आपका प्राचीन नाम है, आपसे मिलाने को भी आता है प्राचीन नाम और ऋग्वैदिक काल की नदियाँ और आधुनिक नाम, तो इसको आधुनिक नाम से आप क्या जानते हो? रावी नदी के नाम से। अगला प्रश्न है, धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? One by six, option C, है ना। समझे मतलब यहाँ पर ये कि जो धर्मशास्त्र जो राजा वगैरह होते थे उनमें बताया गया है कि जो अपनी प्रजा से होगा होगा ही कि जैसे आज के तौर पर टैक्स लिया जाता है, उसी तरह में उसमें होता था कि भाई जो भी उपज होगी उसका छठवां हिस्सा क्या है, राजा को दिया जाएगा। तो ये रहा इंपॉर्टेंट कुछ तथ्य। आगे बढ़ते हैं। 800 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा हुआ है? यह है ब्राह्मण युग से, ऑप्शन ए। किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई है? ऑप्शन डी, धर्मशास्त्र काल में। एशिया माइनर स्थित बोगाजकोई का महत्व किस लिए है?
तो बोगाज कोई अक्सर एग्जाम में पूछा भी जाता है दोस्तों। तो बोगाज कोई जो है एशिया माइनर में स्थित है, ठीक है, एक ऐतिहासिक या आप कह सकते हैं स्थान है बोगाज कोई। तो यहाँ पर इसका महत्व इसलिए है क्योंकि वहाँ जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें चार वैदिक देवताओं that is Indra, Varun, मित्र, नासत्य, इनका उल्लेख मिलता है। इसके साथ ही इम्पोर्टेंट ये भी है जो ये आपका बोगाज कोई है, तो ये बोगाज कोई से जो है आर्यों के निष्क्रमण के मार्गों का भी जो है वो संकेत का यहाँ पर मिलता है, ठीक है। तो ये भी एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। गायत्री मंत्र that is ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम, तो यहाँ पर यह देवी सवृत्त को संबोधित जो की है यह किस पुस्तक में मिलता है? तो सिंपल सी बात, किसमें? ऋग्वेद में, ऑप्शन ए। साथ ही साथ अगर पूछ लिया जाता है दोस्तों कि गायत्री मंत्र जो है वो ऋग्वेद की किस मंडल में मिलता है, जैसे कि सोम ने आप सोम को देखे कि यह नौवें मंडल में है, दशरथ युद्ध को देखा आपने कि सातवें मंडल में रहा, दसवें मंडल में चार वर्णों को देखा, इसी तरह इसको आप देखेंगे यह तृतीय मंडल में मिलता है। किसमें? तृतीय मंडल में, है ना। मंडल कितने अगर पूछा जाता है तो ऋग्वेद में दस मंडल हैं। इन सब चीज़ों को ध्यान देना है। यहाँ पर सुपरफास्ट रिवीजन किया जा रहा है तो इस वाली जो है यहाँ पर क्वेश्चन आंसर को ही कवर किया जा रहा है। बाकी डिटेल में कभी पढ़ेंगे हिस्ट्री तो आपको पूरा पढ़ाया जाएगा। अगला प्रश्न है कि न्याय दर्शन को प्रचारित किसने किया था? न्याय दर्शन को ऑप्शन बी गौतम ने। प्राचीन भारत में निष्क से जाने जाते थे। निष्क, तो यह निष्क जो रहा, निष्क शब्द का अर्थ रहा क्या है? स्वर्ण आभूषण। ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, योग दर्शन के प्रतिपादक कौन रहे हैं? योग है तो बाबा रामदेव को याद कर लेना, पतंजलि। ऑप्शन यहाँ पर एक सही जवाब है, है ना, पतंजलि मुनि रहे एक। अगला प्रश्न है, उपनिषद पुस्तक, जो उपनिषद पुस्तकें हैं या किस पर आधारित हैं? यहाँ पर आपका सही जवाब है दर्शन पर, ऑप्शन डी। सूची वन दे रखा है और सूची टू यहाँ पर मिलान करना है। अब ये जो चारों वेद दिए गए हैं ये विशेषकर किस लिए हैं, है ना, स्रोत है, कर्मकांड है, संगीत के लिए, तो यहाँ पर आपको मिलान करना है। तो ऋग्वेद में क्या है खासकर दोस्तों की जहाँ से जानते हैं और ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्, ये सब जो मंत्र हैं, विशेषकर मंत्रों की बात की गई है ऋग्वेद में, है ना। तो यहाँ पर आप क्या कहोगे, तो मंत्र से विशेषकर क्या है, स्रोत और प्रार्थनाएं की जाती हैं। तो यहाँ पर ए का जो है फोर हो जाएगा, यजुर्वेद में क्या है? तो यजुर्वेद में जो आपके स्रोत वगैरह होते हैं, जिसमें कि आप कहोगे यज्ञ, यज्ञ क्या कर्मकांड हो जाएगा यहाँ पर, है ना, तो बी का टू हो जाएगा आपका। सामवेद वगैरह जो होता है उसमें संगीत वगैरह आपकी बात की जाती है, संगीत में स्रोत होते हैं। अब अथर्ववेद में आपका जो होगा वह तंत्र मंत्र एवं वशीकरण। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब होगा। आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सी है? सर्वाधिक जो वर्णित नदी है वो है आपकी सिंधु नदी, ऑप्शन ए। अगर वहीं पर सबसे अगर पूछा जाता है दोस्तों कि सबसे जो है पवित्र नदी अगर पूछ लिया जाएगा तो कभी आप आंसर में तो आपको आंसर लगाना होगा सरस्वती, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर जो है सर्वाधिक जो वर्णित नदी है वह सिंधु नदी है, सर्वाधिक पवित्र पूछा तो आप लगाते सरस्वती। उपनिषद काल की राजा अश्वपति शासक थे कहाँ के? यहाँ पर आपका सही जवाब है के के, ऑप्शन बी। आध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? ऑप्शन सी कठोपनिषद में। वैदिक नदी कुभा का स्थान कहाँ निर्धारित होना चाहिए? ऑप्शन ए अफगानिस्तान, है ना। तो ये विशेषकर जो है ये अफगानिस्तान से जो है प्रवाहित होती है, निकलती वहीं से, है ना, और ये सिंधु नदी में आखिरी में जो है मिल जाती है पाकिस्तान में जाकर के। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, याद रखना है कुभा जो है वो अफगानिस्तान। कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली कौन सी है? कपिल मुनि, तो कपिल मुनि से आपको याद आ गया होगा, ये है सांख्य दर्शन, ऑप्शन बी, है ना। सांख्य दर्शन इसे बेसिकली जो है किस पे आधारित है? तो यानी तत्व पर जो है आधारित है। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत के किस स्थल की खुदाई, भारत की किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? ऑप्शन बी अंतरजी खेड़ा। अंतरजी खेड़ा का जो लोकेशन है वह अपने उत्तर प्रदेश में है। अगर पूछा जाता है इसकी खुदाई उदाई के बारे में तो याद रखना है इसकी खुदाई अलेक्जेंडर के द्वारा करवाई गई थी, है ना, इसकी खोज वगैरह। निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? ऋग्वेद पर आधारित।
ऑप्शन बी सामवेद। ऋग्वेद में भी, उस सामवेद में भी देख के आ रहे हो कि जो है वो संगीत संगीतमय की बात की जाती है। निम्नांकित में कौन प्रस्थान त्रयी में शामिल नहीं है? अभी आपने देखा कि त्रयी वेद में बात की जा रही थी, त्रयी वेद में जिसमें कि अथर्ववेद नहीं था चारों वेदों में, है ना। सामवेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद ये शामिल थे, लेकिन त्रयी वेद में अथर्ववेद नहीं आता है। यहाँ पर ये पूछा जा रहा है प्रस्थान त्रयी में शामिल नहीं है, तो तीन शामिल होंगे, एक नहीं शामिल होगा। तो भागवत को आपको छोड़ देना है, इसमें भागवत शामिल नहीं है प्रस्थान त्रयी में। भगवत गीता, ब्रह्मसूत्र और उपनिषद, इन तीनों को प्रस्थान त्रयी कहा गया है। और यही वेदांत के जो है तीन मुख्य स्तंभ जो है वो माने जाते हैं। कर्म का सिद्धांत किस पर आधारित है? कर्म का ऑप्शन बी मीमांसा। जैसे कि जानते हैं भारत की जो छह दर्शन उसमें से मीमांसा भी एक दर्शन है। और मीमांसा को जो है पूर्व मीमांसा के नाम से भी जानते हैं, है ना। इसके साथ जो वेदांत हो जाता है तो वेदांत को आप उत्तरी मीमांसा कहोगे। अगला प्रश्न है आपका, यहाँ पर सुमेलित करना है, वही बात आ गई जैसे कि अभी आप जान के आ रहे हो कि सामवेद में जो बात की जाती है गीत संगीत की बात की जाती है, तो आप ये कर लोगे। ऋग्वेद में जिसमें कि मंत्र वगैरह दिए होते हैं उसमें मंत्र से लोग प्रार्थनाएं वगैरह करते हैं, तो उसमें आप ईश्वर की महिमा की बात कर लोगे। अथर्ववेद में क्या है? औषधियों से संबंधित है। जबकि जो यजुर्वेद है वो कर्मकांड वगैरह जैसे कि होम वगैरह या कुंड वगैरह होता है तो बलिदान विधि है। तो ऑप्शन यहाँ का जो बनेगा आपका एक का थ्री होगा और ऋग्वेद यानी बी का वन हो जाएगा। तो इसी तरह ऑप्शन यहाँ पर ये आपका सही जवाब हो जाएगा। चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? चरक संहिता, चरक संहिता जो है आपकी विशेषकर वो आयुर्वेद चिकित्सा से संबंधित है। ये प्रश्न वगैरह आपके पीटी में पूछा गया प्रश्न हुआ है, इस तरह का एक प्रश्न आया था, आपको याद आ रहा होगा और आपने पीटी दिया है तो। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या होगा? चिकित्सा। ऑप्शन यहाँ पर बी सही, ओ सॉरी सी सही जवाब होगा। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता कहाँ चलता है? तो यज्ञ से याद रख लेना, यज्ञ से या, या से यजुर्वेद, या से यज्ञ, इस तरह कर लेना, ठीक है। ऋग्वेद में मंत्रों वगैरह की बात की जाती है, भगवान के मंत्र पढ़े जाते हैं, शुद्ध अपना उनको आहूत करते हो मंत्रों वगैरह से, ठीक है। आप कहोगे प्रार्थनाएं हो गई भगवान की। सामवेद में गीत संगीत की बात की जाती है और यजुर्वेद यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन डी। वैदिक युगीन सभा, तो जो वैदिक युगीन सभाएं थी क्या थी? वो मंत्रिपरिषद थी। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब हो जाएगा। तो दोस्तों जो ऋग्वैदिक वैदिक युगीन कालीन जो जनतांत्रिक संस्थाएं रही हैं उनमें एक सभा थी, है ना, सभा, है ना, तो सभा थी एक, इसमें एक बात की जा रही सभा, है ना, यहाँ से प्रश्न बनता है इसलिए बता रहे हैं। सभा हो जाती है, सभा के साथ एक समिति होती थी, संस्था जनतांत्रिक। तो सभा और समिति को अथर्ववेद में, सभा और समिति को अथर्ववेद में प्रजापति की, सॉरी प्रजापति की जो है वो दो पुत्रियां कहा गया है, ठीक है, याद रखना है किसको, सभा और समिति को, किसमें, अथर्ववेद में। अगला प्रश्न है, वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली क्या थी? यहाँ पर सही जवाब है गणतंत्र, ऑप्शन सी, है ना, गणतंत्र या आप कह सकते हो राजतंत्रात्मक प्रणाली। अब जैसे कि अपने क्या भाई गणतंत्र तो था, अब गणतंत्र तो है, लेकिन जो वैदिक युग की सभ्यता रही उसमें लोकप्रिय शासन जो प्रणाली रही गणतंत्र रही। अब गणतंत्र मतलब जनता के द्वारा ही चुने जाते थे, लेकिन जनता के द्वारा जो चुने जाने वाले लोग होते थे वो वंशानुगत तरीके से होते थे। जैसे अपने भारत क्या, अपने भारत में कोई भी कहीं से भी प्रधानमंत्री या कुछ भी बन सकता अपना, है ना, तो उसका अपना लोकतांत्रिक अधिकार है, संविधान में दिया गया है। लेकिन यह वैदिक युग में भी हुआ करता था, लेकिन जैसे प्रधानमंत्री मोदी बने हैं, है ना, फिर उसके पहले मनमोहन हुआ करते थे, तो कहीं से कोई भी बना दिया जाता था, जनता इसको चुनती थी, बन जाते थे। लेकिन अब एक परिवार को सेलेक्ट कर लो, वंशान, है ना, एक किसी वंश को सेलेक्ट कर लो और जनता के द्वारा उन्हीं वंशों में से चुने जाने वाले होते थे। तो ये चीज़ होती थी। लोकतांत्रिक प्रणाली तो थी वैदिक युग में, लेकिन वो वंशानुगत तरीके से थी। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब है। साथ ही साथ एक और इम्पॉर्टेंट बात ये ध्यान रखना कि जैसे कि अपने भारत में कोई एक प्रधानमंत्री बन गया लोकतंत्र तरीके, तो पूरे भारत का क्या है, प्रधानमंत्री होता है। लेकिन वैदिक युग में क्या है कि एक विशेष जनप्रतिनिधि हुआ करते थे वो, न किसी क्षेत्र विशेष का। चलिए ज़्यादा डिटेलिंग नहीं, आगे बढ़ते हैं कि सबसे प्राचीन वेद कौन सा है। सबसे प्राचीन वेद है ऋग्वेद। सबसे छोटा अगर आकार में पूछा जाएगा तो सामवेद लगाना। वेद त्रयु में ये तीन वेद आ जाते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, लेकिन अथर्ववेद नहीं आता। चलिए दोस्तों रिवीजन करते रहिएगा। निम्नलिखित में से कौन भारतीय दर्शन की आरंभिक विचारधारा है? भारतीय दर्शन की आपका सही जवाब है सांख्य, ऑप्शन ए। सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा व वेदांत, ये जो छह दिए हैं, इन छह भिन्न भारतीय दर्शनों की स्पष्ट रूप से जो अभिव्यक्ति हुई है वह किस युग में हुई है?
तो ये छह जो भारत के दर्शन हैं, इन छह भारतीय दर्शनों में इसकी जो अभिव्यक्ति हुई है विशेष से, वह किस युग में? आप कहोगे यह वैदिक युग में, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से वह दस्तकारी कौन सी है जो आर्यों द्वारा व्यवहार में नहीं लाई गई थी? आप कहोगे ऑप्शन डी, लुहारगिरी। लुहार, लोहार आप जानते हो जो लोहे को पीट उट कर अपना कुछ उपकरण वगैरह बना देते हैं, है ना, उन्हीं को लोहार कहा जाता है। जो लोग गांव से बिलोंग करते हैं उनको मालूम होगा, कुछ छेनी हथौड़ी वगैरह जो बनवाते लोग, हंसिया वगैरह पिटवाते हैं, है ना, तो वो लोहार के यहाँ ही तो जाते हैं पिटवाने। तो यही यहाँ पर पूछा गया है कि जो आर्य रहे उनके आर्य के टाइम पर जो है लोहार की बात नहीं हुआ करती थी, लोहारगिरी वगैरह, ठीक है। चलिए अगला है आपका यहाँ पर सूची दे रखा है, सुमेलित करना है। जो ये चारों वेद होते हैं ना, इन चारों वेद के उपवेद दिए गए हैं, तो कौन-कौन से उपवेद किसके होते हैं यहीं पर मिलान करना है आपको। तो दोस्तों जो ऋग्वेद दे रखा है, ऋग्वेद का उपवेद जो होता है, है ना, वह होता है आयुर्वेद। क्या होता है? आयुर्वेद होता है। यजुर्वेद का जो उपवेद होता है वह होता है धनुर्वेद, ठीक है। सामवेद का जो उपवेद होए ये आपका गंधर्व वेद होता है। क्या होता है? गंधर्व वेद। अथर्ववेद, तो अथर्ववेद का जो उपवेद है वह है शिल्पवेद, शिल्पवेद या अर्थशास्त्र आप कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मिलान करना है, तो यहाँ पर I think ए का वन बी का टू, ठीक है, इस तरह पहले ही हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब है। नेक्स्ट है कि ऋग्वेद के किन छह मंडलों को वंश मंडल या गोत्र मंडल कहा जाता है? छह मंडलों को। ऋग्वेद में दस मंडल हैं, तो उन दस में से छह मंडल ऐसे हैं जिनको कि गोत्र मंडल या वंश मंडल कहा जाता है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा दूसरे मंडल से लेकर के सातवें मंडल तक, है ना, दो तीन चार पाँच छः सात, तो छः मंडल हो गए टोटल। दो से लेकर सात तक काउंट करोगे तो पहले को छोड़ देंगे आप, दूसरे से लेकर के सातवें तक लगातार काउंट करोगे, छः मंडल आएंगे। इन्हीं छः मंडलों में, इन्हीं छः मंडलों को वंश मंडल या गोत्र मंडल कहा जाता है, ठीक है। और गोत्र शब्द अगर पूछा जाता है, गोत्र शब्द का प्रयोग सबसे पहले कहाँ मिलता है, तो ऋग्वेद में, ठीक है, ऋग्वेद हो गया। अगर आपसे जो वर्ण मिलते हैं, वर्ण शब्द का उल्लेख तो ये भी ऋग्वेद में ही मिलता है, है ना। जैसे कि शूद्र शब्द का उल्लेख आपने देखा था दसवें मंडल में, इस तरह एग्जाम में पूछा जाता है।
याद रखना है, गोत्र मंडल या वंश मंडल दो मंडल से लेकर के सातवें मंडल तक की बात की जाती है। किस वेद में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन मिलता है? जिस मंडल की सबसे बाद में रचना हुई that is आपका हो गया अथर्ववेद, तो अथर्ववेद में ही इस बात की, की बात की जाती है जादुई माया और वशीकरण की, ऑप्शन डी। अगला है आर्य शब्द जो इंगित करता है, वह आप पहले ही पढ़ के प्रश्न को आ रहे हो। यहाँ पर श्रेष्ठ वंश को यहाँ पर ये इंगित करता है आर्य शब्द, है ना। यह आर्य शब्द का श्रेष्ठ अर्थ पूछ भी लिया जाता है, कुलीन या आप श्रेष्ठ कहोगे, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान देना है, एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं। अगला है भाई, ऋग्वेद में कितने मंडल होते हैं? आप कहोगे दस मंडल होते हैं। आर्य भारत में संभवतः जो आए थे वो कहाँ से आए थे? आपका सही जवाब हो जाएगा यह जो आए रहे यह मध्य एशिया से, ऑप्शन बी। वैसे बेसिकली जो आर्यों का निवास भी मूल जो निवास है वो मध्य एशिया ही माना जाता है, ठीक है। और आर्यों के द्वारा जो सभ्यता निर्मित है that is वैदिक सभ्यता कहलाती है। अगला प्रश्न है आपका, कौन सा वेद अंशतः गद्य रूप में भी रचित है? ऑप्शन बी सही जवाब है, यजुर्वेद। तो ध्यान देना है बेसिकली, ठीक है, गद्य। जबकि वहीं ऋग्वेद में देख लोगे तो मंत्रों की बहुत ज़्यादा उल्लेख की है, है ना, बात की गई, जिसमें कि पद्य मंत्र भी हैं और गद्य मंत्र भी हैं। तो यहाँ पर केवल पूछा गया अंशतः गद्य की बात जो की गई है वह यजुर्वेद है। ऑप्शन यहाँ पर भी सही जवाब है। अगला प्रश्न आ गया आपका, देखिए आ गया, अभी हम बात कर रहे थे सभा और समिति जो प्रजापति की दो पुत्रियां थीं, इसका उल्लेख कौन से वेद में है? इसका उल्लेख जो है अभी बताया गया, ऑप्शन डी अथर्ववेद में। अगला प्रश्न है दोस्तों, ऋग्वैदिक युग की प्राचीनतम संस्था कौन सी थी? ऋग्वैदिक युग की बात की जा रही है। अथर्ववेद में तो सभा और समिति की बात हो गई, दो पत्रियां थीं, अथर्ववेद में उल्लेख किया गया। ऋग्वैदिक युग की प्राचीनतम संस्था कौन सी थी? आपका सही जवाब है विदथ, ऑप्शन सी। और ऋग्वैदिक जो सभ्यता विकसित की गई बेसिकली किसके लिए, तो ये आर्यों की ही रही, ठीक है। और ये प्राचीनतम संस्था रही है विदथ, जिसमें कि सैनिक, असैनिक तथा जो धार्मिक कार्य रहे इससे संबंधित रहे हैं। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, ब्राह्मण ग्रंथों में सर्वाधिक जो प्राचीन है वह कौन सा है? तो यहाँ पर आपका सही जवाब है शतपथ ब्राह्मण, ऑप्शन बी। अगला है गोत्र व्यवस्था प्रचलन में कब आई? तो आपका सही जवाब हो जाएगा उत्तर वैदिक काल में, ऑप्शन बी।
अनुलोम विवाह का अर्थ बताना है आपको, अनुलोम विवाह। तो अनुलोम में क्या होता था कि भाई ऊंचे वर्ग के जो पुरुष होते थे निम्न वर्ग की नारी के साथ विवाह होता था। ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब होगा। और अनुलोम का जो है क्या हो जाएगा, विलोम। तो अनुलोम का हो जाता है विलोम, है ना। अनुलोम का विलोम क्या होगा, प्रतिलोम हो जाएगा। और प्रतिलोम अगर पूछ लिया जाता प्रतिलोम विवाह का अर्थ, तो इसी को उल्टा कर देते कि उच्च वर्ग की नारी हो जाती और निम्न वर्ग की जो है वो पुरुष हो जाते। अगला प्रश्न यही है आपका कि प्रतिलोम विवाह तब माना जाता है जब उच्च वर्ग किया हो नारी हो और निम्न वर्ग किया हो पुरुष हो। तो ऑप्शन बी सही जवाब है। वैदिक शब्द में यौ है ना, यौ यौ शब्द जो है वो कहा जाता था। तो यो आज भी लोग कभी कभी बोल देते यो जो, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब है। अब जो लोग खेती वगैरह करते हैं उनको मालूम होगा, वैसे मालूम भी होना चाहिए क्योंकि आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है रबी फसल है ना, खरीफ, जायद, ये सब पूछ लिया जाता है। तो जो जानते हैं आप गेहूं के साथ बोया जाता है गेहूं के टाइम पे। चलिए अथर्व का आपको अर्थ बताना है। अथर्व, ओ माफ़ कीजिएगा, सॉरी, यहाँ पर थोड़ा प्रश्न छूट जा रहा है, ठीक है भाई। यहाँ पर यो का है, यो का जो हो जाएगा। ब्रीही की बात यहाँ पर की जा रही है, तो ब्रीह शब्द के लिए प्रयुक्त तो शब्द कौन सा है? तो बेसिकली जो ब्रीह है धान चावल वगैरह के लिए होता है। यहाँ पर आपका सही जवाब जो होगा दोस्तों वह हो जाएगा आपका चावल, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है आपका अथर्व। अथर्व का अर्थ बताना है आपको, ऑप्शन ए पवित्र जादू। चलिए अगला प्रश्न है आपका सेवेंटी सिक्स नंबर, यहाँ पर आपको सुमेलित करना है। अच्छा, यहाँ पर आपको थोड़ा समझ में नहीं आ रहा होगा है क्या, बस मिलान कर देना, कैसे मिलाना पता ही नहीं है। तो ये जो शिक्षा दे रखा है, कल्पसूत्र है, निरुक्त है और ये छंद जो है, ये बेसिकली जो आपका वेद है ना, वेदांग के कितने अंग हैं? तो वेदांग के जो छः अंग है ना, उन छः अंगों में ये चार अंग बताए गए हैं यहाँ पर, और उन्हीं अंग का संबंध किससे है ये आपको बताना है। अब यहाँ पर जैसे कि चार अंग दे दिए गए, शिक्षा है, कल्पसूत्र है, निरुक्त है, छंद है, इनके अलावा बचते हैं दो। तो इनके द्वारा जो बचेगा आपका एक तो व्याकरण वाला है, ठीक है, एक व्याकरण हो जाएगा तो पाँच हो गया, और आपका एक बचता है ज्योतिष। तो वेदांग के छः अंगों में है ये सभी छः अंग, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये छः अंगों में चार अंग दिए हैं, तो वेदांगों में जो शिक्षा अंग है, छठवां अंग जो, तो इसका मतलब है कि जो वैदिक मंत्र हैं उनका शुद्ध उच्चारण, उनका शुद्ध स्वर है ना, इन सब की विधियों का जो है वो बताया गया है, वर्णन बात की गई है। तो आप यहाँ पर कहोगे ए का जो हो जाएगा वह हो जाएगा तीन, सॉरी माफ़ कीजिएगा, मतलब यहाँ पर आपका जो है ये आपका शिक्षा का जो होगा वो ध्वनि शास्त्र की बात की जाएगी, ठीक है भाई। शुद्ध स्वर वगैरह जो होगा वह ध्वनि से ही रिलेटेड होगा, ठीक है। बाकी जो कल्प सूत्र है, तो कल्प सूत्र में विशेषता जो है वो छोटे मोटे जो वाक्य होते हैं उनका जो है महत्वपूर्ण विशेषकर जो है बनाया जाता है। तो वो जो छोटे छोटे वाक्य होते हैं उनको बनाकर सूत्र अपना अपना विधि विधान बनाते हैं कर्मकांड वगैरह का, ठीक है। निरुक्त शब्द की अगर बात की जाए तो निरुक्त जो है वो जो इसकी जो रचना है वो भाषा विज्ञान की बात करता है, है ना, भाषा शास्त्र वगैरह हो जाएगा आपका। तो यहाँ पर आपका थ्री हो जाएगा। छंद की बात छंद शास्त्र रिलेटेड हो जाएगा। तो यहाँ पर ए का वन, बी का टू, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पर ये आपका सही जवाब होगा। प्राचीनतम व्याकरण अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन हैं? Option D Panini. निम्न में से कौन सी स्मृति प्राचीनतम है? ऑप्शन ए मनुस्मृति। आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है? Option A Ramayan. सबसे प्राचीनतम पुराण कौन सा है? यहाँ पर सही जवाब ऑप्शन ए मत्स्य पुराण। ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी कौन सी है? ऑप्शन बी सरस्वती नदी। याद आ रहा होगा परुषणी से रावी नदी, है ना, ये जो दशराज युद्ध रहा है। सिंधु से आपको नजर आ रहा होगा कि सबसे जो है ऋग्वेद में सबसे ज़्यादा जो वर्णन किया गया है सिंधु नदी का मिलता है। वैदिक समाज की आधारभूत इकाई कौन सी थी? ऑप्शन ए कुल या कुटुंब। तो याद रखना है वैदिक समाज की जो आधारभूत संरचना रही है सबसे छोटी इकाई जो होती थी कुल या कुटुंब के नाम से जानते हैं, ठीक है। और इसके साथ अगर पूछा जाता है कि परिवार के मुखिया को क्या कहा जाता था, तो परिवार के मुखिया को आप कुलूप कहोगे। क्या कहोगे? कुलूप, ठीक है। और वैदिक ऋग्वैदिक काल में जो पूरा गांव होता था, गांव के पूरे संगठन को आप क्या कहोगे? गांव के, उसको कहा जाता था विष, ठीक है। क्या कहा जाता था? विष कहा जाता था। तो ध्यान देना, इंपॉर्टेंट तथ्य रहे। अगला है आपका ऋग्वैदिक काल के उस सबसे प्रधान देवता की पहचान करें जिसकी स्तुति ढाई सौ सूक्तों की रचना की गई थी। तो सबसे ज़्यादा जो स्तुति की गई थी वो इंद्र की, ठीक है, ढाई सूक्तों की रचना की गई थी इनकी स्तुति में। ऋग्वेद में, माफ कीजिएगा, किस वेद में सभा को नरष्टि अर्थात सामूहिक वाद विवाद या अनुलंघनीय कहा गया है? सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियां यथर्वेद में पढ़ के आ रहे हो। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि इस सभा को नरिष्ट अर्थात सामूहिक वाद विवाद या उल्लंघनीय कहा गया है। आपका सही जवाब होगा अथर्ववेद, ऑप्शन डी।
किस रचना में, किस रचना में नारी को सुरा और पांसा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है? आपका सही जवाब है मैत्रायणी संहिता, ऑप्शन ए। ठीक है, तो ये जो है मैत्रायणी संहिता में नारी जो है ना, नारी को सुरा और पांसा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है, है ना। नारी में जो है इसको, नारी की जो मैत्री संहिता है इसमें नारी को विष, मदिरा, है ना, ये सब कहा गया है। अगला प्रश्न है आपका, उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त है? है ना, वही एक देवता है। आपका सही जवाब है यहाँ पर ऑप्शन ए प्रजापति। अगला प्रश्न है, यज्ञ दे रखे हैं और किससे संबंधित है यज्ञ ये? तो राज राजसूय यज्ञ जो है यह राजा के सिंहासनारोहण से संबंधित यज्ञ है, जबकि अश्वमेघ यज्ञ जो है यह राजनैतिक शक्ति बढ़ाने हेतु किया जाने वाला यज्ञ है। वाजपेय जो यज्ञ है यह शौर्य प्रदर्शन व प्रजा के मनोरंजनार्थ किया जाने वाला यज्ञ है, जबकि जो अग्निष्टोम यज्ञ है यह देवताओं को प्रसन्न करने हेतु अग्नि को पशु बलि दिया जाने वाला योम सोमरस का पान किया जाने वाला यज्ञ है। ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब है। यहाँ पर प्राचीन ऋग्वैदिक नदियाँ हैं और उनके आधुनिक नाम आजकल क्या हैं ये बताना है। तो परुषणी क्या है भाई? परुषणी जो है रावी है, जिसपे परुषणी आप जानते हो दशराथ युद्ध हुआ था। शतुद्री की बात की जा रही है, शतुद्री का आजकल का जो नाम आधुनिक सतलज है। अस्किनी जो है वो चेनाब के नाम से जानी जाती। विपाशा ये ऋग्वैदिक नाम है जो कि आधुनिक नाम इसका ब्यास है। ऑप्शन ए यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर संस्कारों की बात की जा रही, कुल कितने संस्कार हैं? तो सोलह संस्कार हैं। सोलह संस्कार कौन कौन से हैं दोस्तों? तो यहाँ पर अगर याद आ रहा है तो बता दे रहे हैं, यहाँ पर देख लो, पहला आप नोट कर लो अगर आपको मालूम होता है तो, गर्भाधान होता है पहला, ठीक है, गर्भाधान है। इसके बाद अगर दूसरे की आप बात करोगे तो जिसमें कि गर्भाधान के बाद क्या होता है, पुंसवन हो जाएगा, पुंसवन होगा, है ना, पुंसवन होगा या दूसरा होगा आपका। पुंसवन के बाद क्या होता है कि सीमंतोन्नयन होता है, है ना, सीमंतोन्नयन होगा। उसके बाद सीमंतोन्नयन के बाद जो होगा वो जातकर्म हो जाएगा, है ना, जातकर्म होगा। फिर उसके बाद जो संस्कार आपका आएगा पाँच नंबर पर, जातकर्म के बाद नामकरण हो जाएगा। नामकरण के बाद जो छठे नंबर पर आएगा आपका, जिसमें कि निष्क्रमण की बात की जाएगी, निष्क्रमण। फिर उसके बाद सातवें नंबर पर जो आता है उसमें निष्क्रमण के बाद, धारण के बाद आप करोगे क्या, अन्नप्राशन करोगे, अन्नप्राशन, ठीक है। इसके बाद जो आठ संस्कार होगा आठवां नंबर पर, अन्नप्राशन के बाद चूड़ा कर्म हो जाता है आपका, चूड़ा कर्म, है ना। फिर उसके बाद जो नौवां आपका सोलह संस्कारों में आएगा, चूड़ा के बाद आप विद्या आरंभ कर लोगे, विद्या आ जाता है, विद्या। फिर ग्यारहवें पे आ जाएगा आपके विद्या के बाद कर्णवेद की बात की जाएगी, फिर यज्ञोपवीत हो जाएगा, वेद आरंभ करोगे, उसके बाद आप वेद आरंभ करने के बाद समावर्तन करोगे, फिर विवाह कर लोगे, उसके बाद लास्ट में अंत्येष्टि हो जाएगी। इस तरह के सोलह संस्कार होते हैं, बस याद रखो सोलह संस्कार हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला है आपके विवाह के प्रकार दिए गए हैं, उन विवाह के प्रकार में क्या क्या होता है आपको बताना है। तो ब्रह्म विवाह की अगर बात की जाए तो इसमें ब्रह्म विवाह में होता है कि जो समान वर्ण और जाति में जो है क्या है विवाह हो जाता है, समान में रहते हैं। दयो में क्या होता है कि पुरोहित का जो पारिश्रमिक में मिले कन्या के साथ विवाह हो जाता है। और आर्ष विवाह में क्या होता है, कन्या मूल के रूप में एक जोड़ी गाय व बैल चुकाकर किया गया विवाह जो है आर्ष विवाह होता है। प्रजापत्य विवाह में क्या है, बिना दहेज का विवाह, दर्ज प्रजापत्य विवाह, जो कि आजकल कभी-कभी देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है आपका, यहाँ पर भी विवाह दिए हैं, उन विवाह में होता क्या, बात को बताना है आपको, मिलान करना है। तो भाई जो गंधर्व विवाह है, गंधर्व विवाह में आपका प्रेम विवाह होता है, है ना। आसुर विवाह की बात की जाए तो इसमें कन्या को खरीद कर किया गया विवाह आसुर विवाह कहलाता है। राक्षस विवाह, पराजित राजा की जो कन्या होती है, पराजित राजा की कन्या या अपहरण अपहरण कर लो उसका, फिर उसके बाद विवाह कर लो, तो ये राक्षस विवाह हो जाएगा, राक्षस प्रवृत्ति वाले। पैशाच विवाह में देखोगे तो सोई हुई अवस्था में कन्या को उठा ले गए, गुमराह कर दिया या मानसिक रूप से उन क्या कर दिए, अस्वस्थ किए, उसके बाद फिर कन्या को गुमराह करके उसके साथ विवाह कर लिए, ये हो जाएगा पैशाच विवाह। तो ध्यान देना है, अच्छे से इनको कवर कर लेना है विवाहों को। तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या होगा, ए का one B two three four five, option A सही जवाब है। अगला है तीन ऋण, तो तीन ऋणों में जो शामिल ऋण नहीं है वो कौन सा ऋण होता है? आपका सही जवाब हो जाएगा मातृ ऋण। तो देव ऋण, पितृ ऋण, ऋषि ऋण, ये सभी तीन ऋण में शामिल है, लेकिन जो आपका मातृ ऋण है वो नहीं है। ठीक है, तो ध्यान देना है इनको। जैसे कि आपने वेद त्रयी में देखा, त्रयी वेद में यजुर्वेद, अथर्ववेद को छोड़कर सारे वेद थे शामिल, ठीक है, तीनों में। चलिए अगला है ऋग्वैदिक काल से संबंधित मृदभांड संस्कृति है, तो आपका सही जवाब हो जाएगा ओसीपी, गेरुवर्णी मृदभांड संस्कृति। ठीक है, और ये जो संस्कृति है आप कह सकते हो कि ये जो है हड़प्पा सभ्यता की जो रही उसके समकालीन रही है, गेरू वर्ण वाली, है ना। उस समय तो भाई लाल और भूरा वाला मृदभांड पाया जाता था हड़प्पा सभ्यता में, है ना। और ऋग्वैदिक काल में जो है वो गेरू वर्ण की रही है थोड़ा, है ना, मृदभांड ओसीपी संस्कृति। तो किसके समकालीन आप कह सकते हो, हड़प्पा सभ्यता की।
अगला है उत्तर वैदिक काल से संबंधित मृदभांड संस्कृति कौन सी है? तो अगर ऋग्वैदिक पूछा जाता है तो गेरू वर्ण, अगर उत्तर वैदिक पूछा जाता है तो चित्रित धूसर मृदभांड लगाना है, ऑप्शन बी। हरियाणा प्रांत में चित्रित धूसर मृदभांड स्थल किस स्थान पर हाल ही में किए गए उत्खननों से पाया गया है? यहाँ पर आपका सही जवाब होगा, ये होगा आपका भवना, क्या है, सॉरी माफ कीजिए, भगवानपुर। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब है। प्राचीनतम विवाह संस्कार का वर्णन करने वाला विवाह सूक्त किसमें किया, किसमें पाया जाता है? विवाह सूक्त, तो आपका जो विवाह सूक्त है दोस्तों यह जो है ऋग्वेद में पाया जाता है, ऑप्शन ए। अगर मंडल पूछ लिया जाएगा विवाह सूक्त ऋग्वेद के कौन से मंडल में है तो आपको याद रख लेना है, दसवें मंडल में पाया जाता है। ऋग्वेद में अघन्य यानी वध योग्य नहीं शब्द का जो प्रयोग हुआ था वह किसके लिए रहा है? तो गाय के लिए रहा है। गाय का भी बिल्कुल नहीं करना, अगन्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब है बी ऑप्शन, गाय। गाय को हमेशा क्या है, बिल्कुल पवित्र माना गया, बिल्कुल हत्या नहीं करनी, अघन्य है, जघन्य अपराध होगा। अगला है आपका निम्नलिखित में आपको सुमेलित करना है। तो जो चार ब्राह्मण है जिसमें शतपथ ब्राह्मणों की बात की जाती है, सबसे पहला जो प्राचीन रहा है, सबसे पहला आपका, उनमें जो है बारह प्रकार के रत्नों की बात की गई है, रत्नियों की, ठीक है। उनमें से ही ये बताए हैं, यहाँ पर आपको मिलान करना है कि इसको क्या कहा जाता था, है ना। कोषाध्यक्ष क्या थे, कर संग्रहकर्ता क्या हुआ करते थे, पासे के खेल में राजा का सहायक था उसको क्या कहा जाता था, ये आपको वहाँ पर बताना है, मिलान करना है। तो जो बारह रत्नियों में थे उनमें से जो संग्रहित रहे वह कोषाध्यक्ष रहे, भाग दूध जो रहे वो कर संग्रह करता हुआ करते थे, छता या छत्री जो कहा जाता था वह पासे के खेल में राजा का जो सहायक होता था, अच्छवाप जो है वह प्रतिहारी राजप्रसाद का या आप कह सकते हैं रक्षक, है ना। तो ये ऑप्शन यहाँ पर ये सही जवाब है। ऋत प्राकृतिक संतुलन स्थापित करने के कारण किस वैदिक देवता को ऋतस्य गोप कहा गया है? Option B Varun. निम्नलिखित में से कौन मूलतः जल या समुद्र का देवता? तो जल या समुद्र के देवता जो हैं बेसिकली हैं, क्या हैं, कौन? इंद्र तो भाई सभी देवताओं के देव रहे, तो ये आपके हो जाएंगे वरुण ही रहे हैं, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब है, जल या समुद्र के देवता कौन? वरुण। तीन क्रमों यानी पगों में तीनों लोक को माप लेने के कारण किसे उपक्रम उपक्रम कहा गया है? तो तीनों पग से किसने नाप लिया था? ये थे तीनों लोकों को नापने वाले विष्णु, ऑप्शन डी। आपने देखा होगा, कुछ आपने देखा अगर होगा जिसमें कि वामन अवतार की बात की जाती, भगवान विष्णु ने नाप लिए थे तीनों पग से पूरा का पूरा। चलो अगला बढ़ता है आपका, अगला प्रश्न है आपका, यहाँ पर सुमेलित करना है दोस्तों।
ये देवी देवताएं कुछ दे रखे हैं ऋग्वैदिक कालीन, ठीक है। तो विवाह का देवता को कहा जाता था पूषण, पशुओं के देवता को कहा जाता था रुद्र, और जगत के पिता को दौस या धौ कहा जाता था। देवों को महान जो माता थी उनको कहा जाता था अदिति। तो वहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा 1 2 3 4 5, यानी ऑप्शन ई सही जवाब है। अगला प्रश्न है, मनुस्मृति मुख्यतया किससे संबंधित है? मनुस्मृति आपका सही जवाब होगा समाज व्यवस्था से, है ना। अभी पढ़ के आ रहे हो जो भाई मनु जो होते थे वो ऋग्वैदिक में यानी सनातन जो धर्म है मानता जाता है, हिंदू का धर्म जो सनातन धर्म है, सनातन धर्म में जो पहले पुरुष रहे हैं, व्यक्ति रहे हैं महान, मनु थे। और मनु ने ऋषियों को जो है वो पूरी व्याकरण के तौर पर, यानी आप कह सकते हैं पूरा भाषण के तौर पर बताए रहे ऋषियों को कि समाज की व्यवस्था जो है कैसी रहे, है ना। तो ये ऋषियों को अपना उपदेश वगैरह दिए थे। तो याद रखना आपको समाज व्यवस्था से संबंधित है आपका मनुस्मृति। आगे बढ़ते हैं, गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? गायत्री मंत्र, यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विश्वामित्र, ऑप्शन बी, है ना। अभी पढ़ के आ रहे हो भाई गायत्री मंत्र का सबसे पहले जो उल्लेख मिला कहाँ, ना, तो ऋग्वेद से लिया गया है। अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है। अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित है? आपका सही जवाब होगा ईरान से, ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से कौन सी एक ऋग्वैदिक आर्यों की लाक्षणिक विशेषता नहीं है? पहला दिया है अश्वों, रथों और कांस्य के उपयोग से परिचित थे, बिल्कुल बात सही है। वे लोहे के उपयोग से परिचित थे, ये तो कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा, है ना। अभी बाढ़ के आ रहे हो बार बार कि लोहे का ज्ञान बिल्कुल नहीं था ऋग्वैदिक आर्यों को, ठीक है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, इसका ज्ञान नहीं था लोहे का। वे गौ से परिचित थे जो संपत्ति का सर्वाधिक महत्वपूर्ण रूप थी। तो जानते हैं ऋग्वैदिक में अघन्य कहा गया है, गायों की हत्या बिल्कुल नहीं करना अघन्य है। वे ताम्र और आधुनिक हल हल फाल के उपयोग से परिचित थे, ये भी सही है। तो ऑप्शन जो विशेषता लाक्षणिक नहीं है वह है ऑप्शन बी। आंसर यहाँ पर भी सही जवाब हो जाएगा आपका। ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है? तो अभी पढ़ के आ रहे हो कुभा काबुल वाला है ना, कि भाई काबुल में जो है ये निकलती वहाँ से, है ना, उसके बाद ये पाकिस्तान में जाके सिंधु नदी से मिल जाती है। तो ये कुभा और क्रमु की बात की जा रही है यहाँ पर, तो यह आर्यों के संबंध का सूचक है, कुभा और क्रमु। ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब है। अगला प्रश्न, धर्म तथा ऋतु भारत की प्राचीन वैदिक संस्कृति की एक केंद्रीय विचार को चित्रित करते हैं। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
तो धर्म व्यक्ति के दायित्वों एवं स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्यों की संकल्पना था, बिल्कुल सही। ऋत जो है यह मूलभूत नैतिक विधान था जो सृष्टि और उसमें अंतर्निहित सारे तत्वों की क्रियाकलापों को संचालित करता था। तो दोनों के दोनों जो कथन हैं वह सत्य है, ऑप्शन सी। आर्यों की आर्कटिक होम सिद्धांत का पक्ष किसने लिया था? ऑप्शन सी बाल गंगाधर तिलक। यहाँ पर वैदिक नदियां हैं और उनके आधुनिक नाम से आपको मिलान करना है। यहाँ पर आप कुभा की अगर बात करोगे तो कुभा काबुल से हो जाएगा। परुष्णी की बात करोगे तो रावी, सुतुद्री सतलज होगा और सदा नीरा गंडक होगा। यानी ए का टू और सी का वन, ए का टू सी का वन। यहाँ पर ऑप्शन भी आपका सही जवाब हो जाएगा। ऋग्वेद में सूक्त हैं, कितने सूक्त हैं? मंडल आपने देखा दस मंडल, पुराण आपने देखे अट्ठारह पुराण। अब यहाँ पर सूक्त की बात की जा रही है, आपका सही जवाब हो जाएगा कितने? एक हजार अट्ठाईस, ऑप्शन सी। पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुख था कौन सा था? ये जो रहा है वो प्रकृति पूजा और यज्ञ रहा, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से किसे भारतीय परमाणुवाद का जनक कहा जाता है? ऑप्शन सी महर्षि कणाद को। शतपथ ब्राह्मण से संबंधित राजा विदेह माधव से संबंधित ऋषि कौन से थे? सही जवाब होगा ऑप्शन डी ऋषि गौतम रहुगण। ऋग्वेद के दसवें मंडल में निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत विवाह समारोहों पर प्रकाश डालता है? ऑप्शन यहाँ पर ही सही जवाब है सूर्या सूक्त। अंतिम प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस ग्रंथ को शतसहस्त्री संहिता के नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन बी महाभारत। तो दोस्तों प्राचीन भारत का दूसरा चैप्टर 116 प्रश्नों के साथ कंप्लीट हो जाता है। अगला जो चैप्टर होगा वह तीसरा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही घंटा उसका बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सबको मिलती रहे। Thanks for watching.